आज हम जानेंगे कि अस्वाध्यायी काल में स्वाध्याय करने से क्या होता है और इस लोक और परलोक में उसका क्या फल मिलता है। अस्वाध्यायी काल में स्वाध्याय करने से आठ प्रकार के दोष लगते हैं। पहला है तीर्थंकरों की आज्ञा का अतिक्रमण होता है। दूसरा है अनवस्था दोष, यानी दोष श्रृंखला का प्रारंभ होता है। तीसरा है मिथ्यात्व की प्राप्ति होती है। चौथा है ज्ञान की विराधना होती है। पांचवा है लोक विरुद्ध व्यवहार हो जाता है। छठा है प्रमत्त और छलना। सातवां है विद्या साधन का वैगुण्य। आठवां है श्रुत ज्ञान के आचार की विराधना होती है। अब जानते हैं कि अस्वाध्यायी काल में स्वाध्याय करने से इस लोक और परलोक में क्या फल मिलता है। तो श्रुत ज्ञान की आसाधना का इस लोक में फल मिलता है उन्माद की प्राप्ति, रोग और आतंक की दीर्घ काल तक प्राप्ति, तीर्थंकरों के वचनों से अथवा संयम से भ्रष्ट हो जाता है व्यक्ति। श्रुत ज्ञान की आसाधना का पारलौकिक फल है कि उसे मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। तो ऐसा फल मिलता है अस्वाध्याय काल में स्वाध्याय करने से। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।